हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू सांजा चुला आज मैं आप सब के लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेके आई हूँ मैं किसी फूड की रेसिपी नहीं बता रही लेकिन आपकी हेल्थ के साथ रिलेटिड एक जूस की रेसिपी बताने जा रही हूँ और इस जूस का नाम है गल गलोए के फाइदें बताना चाहती हूँ जो अभी मेरी सक्रीन के उपर आ जाएंगे के लिए मैंने इंग्रीडियन्स लिए हैं दो डंडी गलोए इनको मैंने बारिक बारिक काट लिया है चार छोटे लाइची इनको मैंने थोड़ा ग्राइंड कर लिया है 20-25 पत्ते तुलसी के हैं और मिडियम साइज ओनियन्स इन सब चीजों को मैं अब ग्राइंडर में डाल लूँगी सबसे पहले मैं ग्राइंडर में डालूंगी गिलोए ओनियन तुलसी छोटी लाइची छोड़ा सा पानी डालके अब हम इन सब चीजों को ग्राइंड करेंगे इन सब चीजों को मैंने मैश कर लिया है अब हम इसमें थोड़ असा पानी और मिला देंगे इस पूरे सॉलीशन के लिए मैंने एक लिटल पानी को यूज करना है हमारा सॉलीशन जो है रेडी हो रहा है अब हम इसको चान लेंगे स्ट्रेनर में हमारा जो सिरप है वो नीचे एक बाउल में आ रहा है इसी मैटेरियल को हम दोबारा से ग्राइंडर में डाल लेंगे और हमारा पानी जो अभी है हमारे पास उसको डाल लेंगे इससे हम अपने जो नीचे हमारा जो सिरप बन रहा है वो नीचे आ गया है इसी मैटेरियल को हम दोबारा से ग्राइंडर में डाल लेंगे अपने में अर बन दोबारा से राइंडर में रहा है इससे ग्राइंडर में रहा है जो ईढ़ाल रहा है इसी मेटिरियल को मैं ब्राइंडर में दोबारा से डाल वहीं हमने जो एक लीटर पानी अपना माप के रखा हुआ है उसी को दुबारा से ग्राइंड करेंगे कि दो से तीन सेकंड ग्राइंड करने के बाद मैंने इस मेटिरियल को अब स्ट्रेनर में चान देना है यह सिरफ हमारी बॉडी की इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए है इसको तो हम संजीनी बूटी के जैसे मान सकते हैं खांसी जुकाम वगेरा विल्कुल भी नहीं होगा इसको रोज पीने के साथ यह सिरफ हाट के लिए भी बहुत अच्छा है और इस डंडी को हम अपने घर पे ग्रो भी कर सकते हैं इसको उगाने के लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता बड़े अराम से यह हमारे घर पे लग सकती है और ऐसी चीज़े तो घर पे जरूर होगानी चाहिए तुलसी हो गई गलोए कड़ी पत्ता यह सब चीज़ें हमारे घर पे होनी चाहिए इसको हम फिर दुबारा से डाल लेंगे क्योंकि अभी हमारा पानी थोड़ा बच गया है इसको भी दो से तीन सेकेंड के लिए हम मैश करेंगे और फिर स्ट्रेप कर लेंगे और फिर ऋկख मैश कर फिर्ष्थण करेंगे राग करेंगे थ सकती चाहिक स्टbar स्ट्रेपस इस सिरब को रोज सुवे खाली पेट आदा गिलास पीना चाहिए और इस सिरब को हम 15-20 दिन के लिए अपने फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं मैंने एक लिटर पानी पूरा यूज कर लिया है अब मैं इसको जग में डालके फ्रिज में रख दूगी और ये 15-20 दिन हम रोज सुवे उटके खाली पेट आदा गिलास पी लेंगे इससे जो है हमारी इम्यूनिटी बढ़ेगी और भी इसके बहुत फाइदे हैं हाट के लिए अच्छा है सर्दी खांसी के लिए अच्छा है गलोई का जूस बनके तयार है आप इसे घर पे ज़रूर बनाके रखें बच्चों के लिए और बड़ों के लिए ये सब के लिए फाइदे मन हैं और जो लोग फॉरन जा रहे हैं या फॉरन से आ रहे हैं उनको भी इसका सेवन जरूर करना चाहिए अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें झाल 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 झाल